न्यूजीलैंड के खिलाफ लगातार दो हार से बेदम हुई टीम इंडिया। मोहम्मद शमी अपने चाहने वालों से मांग रहे हैं माफी। बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के लिए ऑस्ट्रेलिया नहीं जा पाने से निराश है शमी। बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में क्या होगा टीम इंडिया का, जब घरेलू सीरीज में है ये हाल। भारतीय पिचों पर घरेलू सीरीज में न्यूजीलैंड ने भारतीय टीम की ऐसी दुर्गति की है कि हाल फिलहाल इसकी कोई दूसरी मिसाल नहीं है। जिन भारतीय सूरमाओं की कुछ दिन पहले जय जयकार हो रही थी, वही भारतीय सूरमा सिर्फ कागजी शेर बनकर रह गए हैं। रोहित और विराट तो जैसे टेस्ट मैच खेलना ही भूल गए हैं। तीन टेस्ट मैचों की घरेलू सीरीज में दो शून्य से पिछड़कर दुनिया भर में अपनी जग हंसाई करवा बैठे हैं। क्रिकेट के पंडित अभी से पूछ रहे हैं कि जब घर में इनका ये हाल है तो ऑस्ट्रेलिया में बॉर्डर गावस्कर सीरीज में क्या होगा। वहां की तेज पिचों पर ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों के सामने भारतीय सूरमाओं का असली इम्तिहान होना अभी बाकी है। इस पर आगे चर्चा करेंगे, लेकिन सबसे बड़ी खबर यह है कि मोहम्मद शमी माफी मांग रहे हैं। अब सवाल यह है कि आखिर शमी ने ऐसा क्या कर दिया है कि उन्हें माफी मांगनी पड़ रही है, क्योंकि न्यूजीलैंड के साथ सीरीज में तो वो खेल भी नहीं रहे हैं, फिर ऐसा क्या हो गया? तो चलिए इसकी वजह भी जान लेते हैं। दरअसल मोहम्मद शमी ऑस्ट्रेलिया दौरे के लिए फिट नहीं हो पाए हैं, जिसकी वजह से टीम इंडिया में उनका चयन नहीं हुआ है। इस वजह से वो बॉर्डर गावस्कर सीरीज का हिस्सा नहीं बन पाए हैं, वरना बॉर्डर गावस्कर सीरीज में ऑस्ट्रेलियाई पिचों पर स्विंग और यॉर्कर के सुल्तान का कहर जरूर देखने को मिलता, जैसा कहर उन्होंने वनडे वर्ल्ड कप 2023 में मचाया था और भारत को कई मुश्किल मैचों से बाहर निकाल लाए थे। खैर, शमी ने अपने इंस्टाग्राम पर लिखा है कि मैच के लिए तैयार होने और घरेलू लाल गेंद क्रिकेट खेलने के लिए कड़ी मेहनत करना जारी रखूंगा। सभी क्रिकेट प्रशंसकों और बीसीसीआई से भी माफी मांगता हूं। भारतीय तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी ने प्रशंसकों और भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड से माफी मांगी है, क्योंकि बोर्ड ने ऑस्ट्रेलिया दौरे के लिए उनकी वापसी में जल्दबाजी नहीं करने का फैसला किया है, क्योंकि वो अभी तक मैच फिटनेस हासिल नहीं कर पाए हैं। शमी ने सर्जरी करवाने के बाद राष्ट्रीय क्रिकेट एकेडमी में अपना रिहेबिलिटेशन पूरा किया है, लेकिन उनके घुटनों में सूजन के कारण उनकी वापसी की योजना में रुकावट आई है। हालांकि शमी ने हाल ही में घोषणा की थी कि उन्हें कोई दर्द नहीं है। इस चौंतीस वर्षीय गेंदबाज ने कहा कि मैं प्रयास कर रहा हूं और दिन प्रतिदिन अपनी गेंदबाजी फिटनेस में सुधार कर रहा हूं। मैच के लिए तैयार होने और घरेलू लाल गेंद क्रिकेट खेलने के लिए कड़ी मेहनत करना जारी रखूंगा। सभी क्रिकेट प्रशंसकों और बीसीसीआई से भी माफी मांगता हूं, लेकिन बहुत जल्द मैं लाल गेंद क्रिकेट खेलने के लिए तैयार हूं। आप सभी को प्यार। शमी बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के लिए ऑस्ट्रेलिया दौरे से पहले चोट के कारण लंबे समय तक बाहर रहने के बाद प्रतिस्पर्धी क्रिकेट में वापसी करने को तैयार हैं। उम्मीद है कि वह नवंबर के पहले सप्ताह में कर्नाटक के खिलाफ बंगाल के अगले रणजी ट्रॉफी मैच में खेलेंगे। खैर, ये तो रही मोहम्मद शमी की बात। अब चलते चलते भारतीय क्रिकेट टीम के उन धुरंधरों की बात कर लेते हैं जिनके नाम रिकॉर्ड की इतनी लंबी फहरिस्त है जिसके सामने दुनिया के सारे खिलाड़ी बौने नजर आते हैं।
खैर, ऐसे ही नहीं, ऑस्ट्रेलियाई कप्तान पैट कमिंस ने कुछ दिन पहले अपने एक बयान में माइंड गेम खेलते हुए कहा था कि उन्हें रोहित और विराट की चिंता नहीं है, उन्हें तो बस बुमराह को रोकना है। इस माइंड गेम का असर ये हुआ कि रोहित विराट से तो सच में रन नहीं बन रहे हैं और अब बुमराह से विकेट भी नहीं लिया जा रहा है। शायद इसीलिए शमी अपने फैंस और बीसीसीआई से माफी मांग रहे हैं। आप क्या सोचते हैं भारतीय टीम की बुरी हार पर? आखिर क्या कारण हो सकता है कि भारतीय बल्लेबाजों से रन नहीं बन रहे हैं? क्या टी ट्वेंटी क्रिकेट के अंदाज में टेस्ट मैच खेलना उनके लिए किसी बुरे सपने जैसा साबित हो रहा है? आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट करिए और देखते रहिए सीआईबी स्पोर्ट्स, क्योंकि क्रिकेट जिंदगी है।